दंगल फेम एक्ट्रेस फातिमा सना शेक ने हाल ही में अपने फैवरेट बॉलीवूड एक्टर के बारे में बात की है एक्ट्रेस ने कहा कि वो शारुक खान की बहुत बड़ी फैन है पर वो मानती है कि आमिर खान ने ओडियन्स को बहुत कुछ दिया है एक इंटर्वियू में फातिमा ने कहा मैं शारुक खान की बहुत बड़ी फैन हूँ पर मुझे ऐसा फील होता है कि आमिर ने ओडियंस को हर तरह की फिल्में दी हैं चाहे वो रंग्डे बसंती हो, पिके हो या फिर पिपली लाइब इस अभी फिल्में अलग रही हैं फातिमा ने 2016 में रिलीज हुई दंगल में आमिर की बेटी का किरदा ने बाया था इसके बाद वो आमिर सारा ठक्स और हिंदोस्तान में भी नजर आई थी कमी लोग जानते हैं कि 1993 में रिलीज हुई आमिर की फिल्म इश्क में फातिमा ने चाइल्ड आर्टिस के तोर पर काम किया था इसके लावा वो 2001 में रिलीज हुई मंटू का 4 में शारूखान के साथ भी काम कर चुकी है बदो चाइल्ड आर्टिस फातिमा ने चाची 420 में कमल हसन की बेटी का रोल निबाया था आमिर की दूशी पत्नी किरन राउ से तला के बाद से ही आमिर का नाम फातिमा से चोड़ा जा रहा है दोनों को आए दिन सोचल मीडिया पर टोल भी किया जाता है फातिमा की आमिर की बेटी आईरा से अच्छी ट्यूनिंग भी है इसी के साथ बने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद